तो शेरों हम लोग आ गए क्या लाइव? हम लोग लाइव आ गए हैं, उम्मीद है। एक बार देखिए सभी लोग आ गए हम लोग लाइव बच्चों। यार एक्चुअल में भाई ये टेक्नोलॉजी के चक्कर में बहुत लफड़े हो जाते हैं यार। यहाँ पे फिर वही लफड़ा है, स्क्रीन पे से मैसेज जा चुके हैं एकदम, यहाँ पे नेट नहीं चल रहा है। स्क्रीन पे से मैसेज जा चुके हैं एकदम, यहाँ पे नेट नहीं चल, लेकिन हाँ ये मैंने मोबाइल में ऑन कर लिया है, फिलहाल मोबाइल में चल जाएगा, तो इसमें मैं कमेंट्स वगैरह आपके देख सकता हूँ। बाकी अगर मैं बताऊँ आपसे कि स्क्रीन पे आपके नेट मुझे नहीं दिखाई दे रहा बिल्कुल भी। वी आर लाइव नाउ. भाई यहाँ से नेट जा चुका है बच्चों, मैं फिर बोल रहा हूँ आप लोगों को, तो अब पता तो ज़्यादा चलेगा नहीं क्या हो रहा है फिलहाल, बस आप लोग ऐसा समझिए, जुड़ जाइए सभी लोग। हो सकता है मैं बहुत ज़्यादा आपके वो ना देख पाऊँ चैट वगैरह को, लेकिन हम स्टार्ट करते हैं बिना डिले किए। बच्चों नेट की दिक्कत हो रही है, मैं जो भी थोड़े बहुत कमेंट्स हैं मोबाइल पे देख पा रहा हूँ, तो कोशिश करो आप लोग कि ज़्यादा चैट वगैरह पे फोकस ना करो, क्योंकि चैट मुझे दिखाई दे नहीं रही है बच्चों बिल्कुल भी। ठीक है मेरे शेरों, तो एक बार सभी लोग लाइव हो जाइए। चैट छोड़ो, बस आप पढ़ाओ सर, बस अब ये ठीक रहा बच्चों, तो आप लोग इसी पे फोकस करिए, ये बाकी सब छोड़ो, क्योंकि यार एक्चुअल में यहाँ से नेट जा चुका है, यहाँ बिल्कुल नहीं दिख रहा है। मैं ये जो भी देख रहा हूँ थोड़ी देर के लिए मोबाइल में देख रहा हूँ, तो मैं फिलहाल स्टार्ट करता हूँ, फिर मैं चैट वगैरह जैसे भी होगा देख लेंगे। फिलहाल भाई कुछ मतलब बात यह है कि अब मैं आपको चैट वगैरह नहीं देख पा रहा हूँ, ना मैं आपकी चैट देख पाऊंगा। जैसे ही हम लाइव आ जाएंगे वापस से, कोई दिक्कत नहीं है, हम फिर सब, सब चीज़ें कंटिन्यू कर लेंगे। तब तक के लिए आप लोग केवल पढ़िए। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं वोकैब की अपनी सीरीज को। तो उसमें अपने पास एक बहुत ही प्यारे वर्ड के साथ आज हम स्टार्ट करते हैं। मैं इसको मोबाइल को रख ही देता हूँ, बाद में देखेंगे एक साथ। सर रूट वाले तरीके से पढ़ाना, रूट वाले से पढ़ाएंगे यार, कभी रूट कभी ये, कुल मिला के दोनों को चलाते रहेंगे जिससे हमारा काम बन जाए। टेंशन मत लो, सारी चीजें चलती रहेंगी। ठीक है बच्चों, तो स्टार्ट करें। चलिए जोड़ लीजिए सभी को। फर्स्ट वर्ड इज बच्चों कॉल्डन, इट्स कॉल्डन। ठीक है बच्चों, ये जो वर्ड है कॉल्डन बहुत ही प्यारा वर्ड है बच्चों, यहाँ से एग्जाम में बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बन जाता है कई बार। ठीक है बच्चों, तो ये जो कॉल्डन वर्ड है इसका मीनिंग होता है मेरे शेरों कड़ाही।
जो कढ़ाई होती है ना, कढ़ाई का मतलब क्या है बच्चों समझना, दो बातें होती हैं। एक तो होता है घर में जो स्मॉल वेसल होता है, बर्तन है ना, जिससे हम, जिसमें हम खाना वगैरह घर में बनाते हैं। एक होता है शादी बारात में जो बड़ी वाली कढ़ाई होती है, तो इसको हम बोल सकते हैं अ लार्ज वेसल, ठीक है दोस्तों, फॉर कुकिंग फूड, मतलब जो अपना खाना वगैरह बनाते हैं उसके लिए यूज होने वाले एक लार्ज वेसल क्या बोला जाता है, कॉल्डन। पॉइंट क्लियर हो बच्चों? कॉल्डन क्या होता है, अ लार्ज वेसल, एक बड़ा वेसल जो हम किस लिए यूज करते हैं बच्चों, किस लिए यूज करते हैं कॉल्डन, कढ़ाई या एक लार्ज वेसल जिसका हम किस लिए यूज कर रहे हैं बच्चों, खाना वगैरह बनाने के लिए, तो दैट इज कॉल्ड कॉल्डन, कढ़ाई। अगेन मैं बोल रहा हूँ, कमेंट्स वगैरह ना मुझे दिख रहे हैं ना मैं देख पा रहा हूँ, मैं कॉन्टिन्यूसली पढ़ा रहा हूँ, तो कोशिश करना जितना ज्यादा हो सके एंगेज होने की या जुड़ने की। कमेंट्स वगैरह मुझे बिल्कुल भी नहीं दिख रहे हैं। जैसे ही हम लोग लाइव आ जाएंगे वापस से इधर, क्योंकि इधर का कनेक्शन जा चुका है, तो हम वापस से क्या शुरू कर देंगे, अपने कमेंट्स वगैरह देखने स्टार्ट कर देंगे, ठीक है बच्चों। चलिए तो मेरे शेरों, हमने वर्ड यूज किया कॉल्डन, और कॉल्डन जो वर्ड है इसका मीनिंग क्या होता है, कढ़ाई। कढ़ाई को हमने बोल दिया अ लार्ज वेसल, ठीक है बच्चों, एक लार्ज वेसल जिसका यूज हम किस पर्पज के लिए कर रहे हैं, पकाने के लिए खाना। तो अब बच्चों इसके लिए हम फर्स्ट वर्ड यूज कर सकते हैं can, can, C A N, can, ठीक है बच्चों। देखिए मैंने कहा हम सिमिलर मीनिंग ले रहे हैं, ठीक है बच्चों, हम सिमिलर सिनोनिम्स ले रहे हैं, नियर बाई वर्ड्स ले रहे हैं। अब देखो कैन जो वर्ड है इसके भी दो मतलब हैं बच्चों, आप समझना। जब कैन एक वर्ब है, कौन सी verb, modal verb, can, could, shall, should वाला, तो भाई कैन का मतलब होता है सकता, टू बी एबल टू, के योग्य, सकता, ठीक है। I can do this work, मैं इस काम को कर सकता हूं। तो can means क्या दिखाती है उस समय, जब ये वर्ब है, अगर हिंदी में बोलूं तो सकता और इंग्लिश में बोलूं तो एबिलिटी, तभी आपकी किस चीज को दिखाती है, एबिलिटी को, योग्यता को, ठीक है बच्चों। लेकिन जब कैन एक नाउन हो जाता है, और बच्चों आपको पता है आपके पास क्या है, कढ़ाई, तो व्हाट का रिप्लाई जब नाउन हो जाता है बच्चों, तो ये पार्ट्स ऑफ स्पीच भी इस वर्ड की क्या होगी, नाउन होगी। तो मुझे इसके लिए जो रिप्लाई चाहिए वो भी नाउन चाहिए। तो मैं इस समय कैन का यूज कैसे कर रहा हूँ, एज अ नाउन। और बच्चों जब कैन का यूज नाउन की तरह यूज करेंगे तो हमने उसको कैसे यूज कर दिया, एक बर्तन की तरह। पॉइंट क्लियर हुआ मेरे शेरों? तो मैंने आपसे बोला बच्चों कि कैन जो कॉल्डन जो वर्ड है इसका मीनिंग होता है बच्चों कढ़ाई। कढ़ाई क्या हुआ, मैंने आपसे बोला पार्ट्स ऑफ स्पीच नाउन हो गई बच्चों। तो मैंने आपसे बोला बच्चों जो कैन है, हाँ इसका सिनोनिम हुआ। अगर इसका सिनोनिम हुआ मेरे शेरों तो can verb की तरह यूज कर सकते हैं, तो वो एबिलिटी को बताता है। I can do this work means I am able to do this work. Then बच्चों अगर कैन एक नाउन हो जाता है तो वो एक बर्तन या वेसल की बात करता है। इसके बाद बच्चों कैन के से अलग हम क्या वर्ड यूज कर सकते हैं, इसके लिए समझिए, अगर हम कॉल्डन कढ़ाई है तो हम इसके लिए एक और वर्ड यूज कर सकते हैं, दैट इज बॉक्स। तो हम इसको बच्चों कैन भी बोल सकते हैं और बॉक्स भी बोल सकते हैं। तीसरी बात बच्चों, आप लोगों ने सुना होगा एक वर्ड अच्छे से सुना होगा, कैटल। कैटल जिसको हम क्या बोलते हैं बच्चों, केतली।
मैं आपसे फिर एक लाइन बोल रहा हूं मेरे शेरों, मैं आपसे फिर एक लाइन बोलना चाह रहा हूं, इस बात को समझिएगा सब लोग। मैं जो आपसे लाइन बोल रहा हूं वो ये बोल रहा हूं बच्चों, हम नियर बाई वर्ड्स, आप समझना, एग्जाम कभी भी आपसे ये नहीं कहता कि इस वर्ड का सिनोनिम्स बताओ या एंटोनिम्स बताओ। वो एंटोनिम सिनोनिम नहीं पूछेगा, वो कहेगा क्या बोलेगा, मोस्ट सिमिलर इन मीनिंग। ठीक है बच्चों, तो अगर मोस्ट सिमिलर की बात करूं तो ये भी एक वेसल है, आप देखो तो ये भी एक वेसल है, वेसल बोले तो बर्तन, ये भी एक वेसल है। और बच्चों कैटल, केतली जिसको बोलते हैं, वो भी एक क्या है मेरे शेरों, वो भी एक वेसल है। और फिर बोल रहा हूँ कमेंट्स वगैरह बिल्कुल मत करना, कोई फायदा नहीं है कमेंट्स का, क्योंकि ना वो दिख रहे हैं ना मैं उनको देख पा रहा हूँ। ठीक है बच्चों, इसके अलावा हम एक और बड़ा प्यारा वर्ड यूज कर सकते हैं बच्चों, that is pot. हम पॉट भी यूज कर सकते हैं। पॉट भी क्या होता है बच्चों, वेसल ही होता है जिसको हम बर्तन बोल देते हैं। ठीक है शेरों, तो हमने जो वर्ड्स यूज किए बच्चों, कैन हुआ, बॉक्स हुआ, कैटल हुआ, पॉट हुआ। बच्चों एक और वर्ड यूज कर सकते हैं, बाल्टी, बकेट। क्या यूज कर सकते हैं बच्चों, बकेट। बकेट क्या होती है बच्चों, बाल्टी। और अगर हम बकेट वर्ड यूज कर सकते हैं तो बच्चों बकेट का ही एक सिनोनिम होता है बड़ा प्यारा, that is pail, P A I L, pail. अब इस वर्ड को भी थोड़ा सा स्टार बना के समझ लीजिए मेरे शेरों। एक वर्ड होता है P A I L pail और एक वर्ड होता है बच्चों P A L E pale. इन दोनों में अंतर समझना मेरे शेरों, ये दोनों बड़े प्यारे वर्ड्स हैं, इनको देख लो, थोड़ा सा अंतर है और क्वेश्चन बड़ा अच्छा बन जाता है बच्चों, आप लोग इनको समझेंगे। एक वर्ड है अपने पास P A I L pail, इस वर्ड का मतलब होता है बच्चों बकेट या बाल्टी जिसको बोलते हैं, P A I L pail, bucket या बाल्टी। जबकि बच्चों P A L E pale का मतलब होता है ashy, ashy, A S H Y, ashy. Ashy का मतलब होता है मेरे शेरों, ध्यान से समझना, धुंधला या धुंधला या फीका पड़ जाना, धुंधला या फीका पड़ जाना is called P A L E pale, जिसको हम क्या बोलते हैं बच्चों, ऐशी। ऐशी का मतलब क्या हो जाता है, धुंधला या फीका पड़ जाना। जैसे हमने कहा बच्चों किसी चीज का रंग उतर गया तो हमने क्या बोल दिया, वो कैसी हो गई, पेल हो चुकी, it is पेल। ठीक है बच्चों, तो ये कैसा हो चुका, धुंधला पड़ चुका या फीका पड़ चुका। ठीक है बच्चों, जैसे किसी चीज का रंग वगैरह उतर जाता है उसके लिए जो हम वर्ड यूज करते हैं that is P A L E. और बच्चों बकेट के लिए जो हम यूज करते हैं वो क्या होता है, पी ए I L. अब दूसरी बात आपको अच्छे से पता है बच्चों, ये जो पी ए I L है, पेल है, ये बकेट है, और बकेट क्या होती है, बाल्टी होती है। ये बात मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। और दोनों ही क्या है मेरे शेरों, दोनों ही क्या है, अगर आप देखो तो ये दोनों ही क्या है मेरे शेरों, ये दोनों के दोनों क्या है बच्चों, सीधी सी बात है, ये दोनों वेसल हैं, इसलिए हमने यहाँ यूज कर लिया। अब अगर बच्चों वेसल ही हैं तो फिर हम इसके लिए एक और वर्ड यूज कर सकते हैं, that is jar. अरे कर सकते हैं ना, बोलते हैं ना जार होते हैं, है ना, बड़े बड़े जो जार हम ले लेते हैं। अगर हम जार को यूज कर सकते हैं तो बच्चों हम एक और वर्ड यूज कर सकते हैं, जग।
होता है कि नहीं होता बच्चों? जैसे हमने जार यूज कर लिया, ऐसे हमने क्या बोल दिया, जग बोल दिया। अच्छा, जार और जग के साथ एक और बड़ा प्यारा वर्ड होता है बच्चों, होड। इसको समझना, एच ओ डी, होड, ये भी होता है। ये होड वर्ड हम कहाँ यूज करते हैं आप समझते हैं? जैसे मान लीजिए किसी चीज में से कोई पानी वगैरह निकालना, मान लीजिए बारिश बहुत ज्यादा हो रही थी, आपके घर में पानी भर गया, तो आपने कहते हैं कटोरा वगैरह यूज कर लो पानी निकालने के लिए, किस चीज में एक्स्ट्रा हो गया, तो वो जो हम बोलते हैं उस वेसल के लिए हम यूज करते हैं क्या word, hod, H O D, hod. Point clear है बच्चों? उस केस में हम वेसल के लिए जो वर्ड यूज करते हैं वो क्या होता है बच्चों, होड होता है। होड के बाद बच्चों एक और वर्ड हम बड़ा ही प्यारा इसके लिए यूज करते हैं, that is bell. क्या वर्ड यूज करते हैं बच्चों हम? बहुत ही प्यारा एक वर्ड यूज करते हैं, that is bell. अब आप इसको समझना, बेल के दो मीनिंग है मेरे शेरों। एक तो बेल का मतलब होता है वेसल, बर्तन जिसको हम बोलते हैं, और बच्चों एक और मीनिंग होता है बेल का, क्या होता है? एक मीनिंग तो ये रहा बेल का, ठीक है बच्चों। एक और मीनिंग मैं आपको बता देता हूं, जब हम किसी को जमानत पर छोड़ते हैं, जमानत पर छोड़ना, जब हम किसी को किस पे छोड़ते हैं बच्चों, जमानत पर छोड़ते हैं, तो उसके लिए जो हम वर्ड यूज करते हैं that is bell, ठीक है बच्चों, बी ए आई एल। तो यहाँ पे इसके दो मीनिंग रहते हैं मेरे शेरों। एक बेल का मीनिंग क्या रहता है बच्चों, नाउन के फॉर्म में कॉल्डन होता है, और दूसरा क्या बनता है बच्चों, किसी को जमानत पर छोड़ देना। इसके अलावा बच्चों एक और बहुत प्यारा वर्ड हम इसके लिए यूज करते हैं, that is steamer, that is steamer. Steamer भी हम किसके लिए यूज करते हैं बच्चों, कढ़ाई, जिसको हम बोलते हैं कॉल्डन। कॉल्डन या कढ़ाई के लिए हम एक और बहुत प्यारा वर्ड यूज करते हैं बच्चों, जिसको हम क्या बोलते हैं, स्टीमर। इसके अलावा एक और वर्ड है बच्चों, आप लोग समझिएगा, जिसको हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं, that is V A T, vat. मैं देख लेता हूँ एक बार, शायद नेट चल गया कोशिश करके, ढंग तो भाई कुछ है नहीं बाकी। वी ए टी वेट, इसका यूज भी हम किस केस में कर लेते हैं बच्चों, नहीं चला नेट, ठीक है शेरों, तो इसका यूज भी हम किस केस में कर लेते हैं बच्चों, वी ए टी वेट का यूज भी हम किस केस में कर लेते हैं, कॉल्डन या कढ़ाई। तो मेरे शेरों मैंने जो वर्ड यूज किया वो कॉल्डन था। कॉल्डन का मतलब होता है बच्चों कढ़ाई। कढ़ाई का मतलब क्या होगी, पार्ट्स ऑफ स्पीच नाउन होगी। रिप्लाई किसका, व्हाट का क्या है, कढ़ाई है, व्हाट का रिप्लाई है। व्हाट का रिप्लाई है बच्चों, एक वर्ड हमने इसके लिए यूज किया कैन. कैन का मतलब आप समझ गए होंगे बच्चों, जब can as a verb use होगा तो एक एबिलिटी को बताएगा, लेकिन बच्चों जब कैन एक नाउन है तो इसका मतलब क्या हो गया, एक बर्तन हो गया। अच्छी बात है बच्चों, कैन एक बर्तन है तो एक बर्तन के लिए हमने वर्ड यूज किया बॉक्स। बॉक्स के साथ हमने बोला बच्चों कैटल, जिसको हम केतली बोलते हैं। एक वर्ड हमने यूज किया पॉट, वेसल, एक बकेट यूज किया, एक पेल वर्ड यूज किया, एक जार वर्ड यूज किया, एक जग वर्ड यूज किया, एक होड वर्ड यूज किया, एक बेल। बेल के मैंने आपको दो मीनिंग बताया बच्चों। एक बेल का मीनिंग होता है मेरे शेरों कढ़ाई, और दूसरा बेल का मीनिंग क्या होता है, किसी को जमानत पर छोड़ देना। इतनी बात समझ आती है तो बच्चों हमने एक और वर्ड यूज किया जार। जार आप जानते हो क्या होते हैं, जग, जग हम अपने घर में यूज करते हैं, काइंड ऑफ वेसल, ठीक है बच्चों। हॉड मैं आपको बता ही चुका हूँ, जैसे कोई कटोरा वगैरह लिया, मान लीजिए हमें कहीं से पानी निकालना तो कहते हैं कटोरा लेके निकाल दो, तो वो वेसल जो होता है दैट इज कॉल्ड हॉड। वेट वही है और स्टीमर भी वही है। पॉइंट क्लियर हुआ बच्चों? ये सारे वर्ड्स हम किस रेफरेंस में यूज करते हैं, किस रेफरेंस में यूज करते हैं जब हम बात कर रहे हैं बच्चों वेसल की, कढ़ाई मतलब वेसल, ठीक है बच्चों। अब अंतर है बस, मैंने क्या कहा, अगर मैं मोस्ट सिमिलर इन मीनिंग लूं तो, तो मैं बना सकता हूं, लेकिन अगर मैं एंटोनिम सिनोनिम बोलूं तो भाई एक आध वर्ड को छोड़ के कोई भी इसका डायरेक्ट एंटोनिम नहीं है। आप देखो ना, बकेट है, पेल है, जार है, जग है, ये सब स्मॉल वेसल होते हैं, जबकि भाई जिसकी हम ये बात कर रहे हैं ना कॉल्डन की, ये एक लार्ज वेसल होता है, यूज टू कुक फूड, जिसका हम किस लिए यूज करते हैं बच्चों, खाना वगैरह बनाने के लिए हम इसका यूज करते हैं। उम्मीद है ये वर्ड आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको वर्ड क्लियर हो गया तो हम क्या करते हैं, क्या करते हैं बच्चों, एक एग्जाम्पल करते हैं जैसा हम हमेशा से करते हैं। चलिए एक बड़ा ही अच्छा एग्जाम्पल लिखा मैंने बच्चों, several men were thrown into a boiling cauldron. हमने बोला बच्चों several men were thrown into a boiling cauldron. समझिएगा, several men were thrown into a boiling cauldron. देखो बच्चों समझना, सेवरल मैन, जब यह सेवरल आ गया तो ऑब्वियस सी बात है मैन प्लूरल हो जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है। वॉज वर्ब के साथ क्या लगी है, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है बच्चों, ये पैसिव वॉइस हो गया। पैसिव वॉइस में सब्जेक्ट डूअर नहीं होता, रिसीवर होता है। बहुत सारे लोगों को फेंक दिया गया। पैसिव वॉइस में ने नहीं होता, को होता है, क्योंकि ने का मतलब क्या होता है बच्चों, सब्जेक्ट डूअर हो जाता है। बहुत सारे लोगों को क्या कर दिया गया बच्चों, फेंक दिया गया। और बच्चों फेंक किसमें दिया गया, इनटू। इनटू क्या होता है, जब थिंग इन मोशन हो। अब बॉइलिंग, बॉइलिंग क्या होता है बच्चों, उबलता हुआ, क्या, कढ़ाई। तो बहुत सारे लोगों को उबलती हुई कढ़ाई के अंदर फेंक दिया गया, इनटू अ बॉइलिंग कॉल्डन। ठीक है बच्चों, बॉइलिंग यहाँ पे कैसी यूज हो रहा है, पार्टिसिपल फॉर्म की तरह। कौन सा पार्टिसिपल, प्रेजेंट पार्टिसिपल, जो कि क्या बता रहा है, गोइंग ऑन एक्शन को, उबलता हुआ क्या, क्या थे, कढ़ाई, कढ़ाई क्या थी, उबलती हुई कढ़ाई के अंदर क्या कर दिया गया, बहुत सारे लोगों को फेंक दिया गया। उम्मीद है आप सबको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। ठीक है बच्चों, बाकी कमेंट्स वगैरह नहीं दिख रहे हैं, मैं फिर बोल रहा हूँ, एक बार चेक कर लेता हूँ इसको अगर क्या चल रहा है। ठीक है बच्चों, बाकी उम्मीद है आप सबको पॉइंट क्लियर हो गया होगा। ठीक है बच्चों, तो ये सारा पॉइंट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। ठीक है शेरो, क्लियर है समीर, ये बफरिंग, बफरिंग हो रही है सर। हेलो सर, मुझे भूल गया यार, भूलना भूलने की बात अभी नहीं करो बच्चों। बाकी भाई इसमें भी कमेंट्स पीछे चल रहे हैं ज़्यादा। बाकी क्लियर हुआ या नहीं बस इतना सा बता दो दोस्तों। फिलहाल इससे ज़्यादा बात करने का ना टाइम है ना मौका है, क्योंकि सिचुएशन ही ऐसी बनी हुई है। बस क्लियर है ना? यस सर क्लियर है। बस बच्चों इतनी बात है। जिनको क्लियर नहीं है भाई वो एक बार इनको वापस से देख लेंगे, क्योंकि इसमें ऐसा कोई रॉकेट साइंस है ही नहीं कि जो आपका क्लियर ना हो बच्चों। चलिए, तो जिन लोगों को क्लियर नहीं हो रहा है, जैसे लोकेश ने बोला है कि नहीं सर क्लियर नहीं, तो बच्चे मैं आपसे एक ही बात बोलूंगा, आप एक काम करना वापस से एक बार देख लेना, क्योंकि यार इसमें कोई ग्रामर का कंसेप्ट नहीं है जो मुझे आपको दोबारा बताना पड़े। ठीक है बच्चे, आप एक बार वापस से देख लेना, आपका क्लियर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट वर्ड की तरफ मूव करते हैं बच्चों। Next word is strew. Is true, ध्यान से देखेंगे बच्चों, वर्ड is is true. Strew जो वर्ड है बच्चों, इसका मतलब होता है फैलाना। स्ट्रू जो वर्ड है इसका मीनिंग क्या होता है बच्चों? फैलाना। ठीक है, स्प्रेड वगैरह हम बोल देते हैं, स्प्रेडिंग। ठीक है बच्चों, हमने नेक्स्ट वर्ड यूज किया क्या? Strew, S T R E W, strew. Strew का मीनिंग क्या हो गया बच्चों? फैलाना। और फैलाने के लिए हमने सबसे प्यारा वर्ड हम यूज करते हैं स्प्रेड। क्या बोल सकते हैं हम बच्चों? स्प्रेड। स्प्रेड का मतलब क्या होता है? फैलाना बच्चों। और बहुत प्यारा वर्ड स्प्रेड बोलते हैं। फिर हम एक और वर्ड बहुत प्यारा यूज करते हैं स्कैटर। स्कैटरिंग का मतलब भी क्या होता है बच्चों? किसी चीज का फैल जाना, स्कैटर हो जाना, स्कैटर्ड, बिखर जाना। ठीक है बच्चों। देन बहुत ही प्यारा वर्ड हम यूज करते हैं disperse. Disperse, scatter, spread. Spread का मतलब क्या हो गया बच्चों? फैल जाना। स्कैटरिंग का मतलब क्या हो गया बच्चों? स्कैटर का मतलब फैलना। डिस्पर्स का मतलब क्या होता है? वितरित कर देना या फैला देना उसको। ठीक है बच्चों, वितरण हो जाना उसका, डिस्पर्स। इसके बाद बच्चों बहुत ही प्यारा वर्ड हम देखेंगे डिस्ट्रीब्यूट। डिस्ट्रीब्यूट, डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या होता है बच्चों? डिस्ट्रीब्यूट कर देना किसी चीज को, क्या कर देना? बांट देना या फैला देना। ठीक है, पॉइंट क्लियर है बच्चों। देन अपने पास नेक्स्ट वर्ड है बच्चों, बहुत ही प्यारा वर्ड है, हम लोग यूज करते हैं, आपने यूज भी किया होगा, स्प्रिंकल। स्प्रिंकल, स्प्रिंकल नहीं समझते हो आप कैसे होता है बच्चों? जैसे मान लीजिए आपने किसी भी चीज पे क्या कर दिया, किसी चीज को छिड़क दिया, तो छिड़का देना या फैला देना इज कॉल्ड स्प्रिंकल। ठीक है बच्चों, अगर आप स्प्रिंकल वर्ड यूज कर सकते हो। एक और बड़ा प्यारा वर्ड है ब्रॉडकास्ट।
ब्रॉडकास्ट का भी वही रेफरेंस होता है क्या बच्चों, स्ट्रू, फैला देना या क्या कर देना बच्चों, बिखेर देना या वितरित कर देना, डिस्पर्स कर देना। उसके बाद बच्चों हम एक और बड़ा प्यारा वर्ड यूज कर सकते हैं, स्प्रे। स्प्रे भी वही होता है, कहते हैं ना कि हमने किस चीज पे क्या कर दिया, स्प्रे कर दिया। तो एक बार मैं चेक कर लेता हूँ दोबारा से, शायद आ जाए। स्प्रे कर दिया, स्प्रे करने का मतलब भी क्या होता है बच्चों, वही चीज फैला देना। नहीं चल रहा भाई, सॉरी यार। स्प्रे कर दिया, स्प्रे करने के बाद बच्चों हमने नेक्स्ट वर्ड यूज किया, that is toss. That is toss, T O double S, toss का भी यही मीनिंग होता है। देन बच्चों एक बड़ा ही प्यारा वर्ड है बच्चों, ध्यान से समझना इसको, डैपल। डैपल, टॉस के बाद हमने एक बहुत ही प्यारा और बहुत ही बेहतरीन शब्द है बच्चों, डैपल। डैपल का मतलब भी क्या होता है बच्चों, किसी चीज को डिस्पर्स कर देना या क्या कर देना, फैला देना। ठीक है बच्चों, चलिए अगर आपको ये सब समझ आ गए हैं तो इनको एक बार दोबारा से समझने की कोशिश करते हैं कि इनके पीछे का कंसेप्ट क्या है। ठीक है बच्चों, चलिए देखते हैं। नहीं आ रहा भाई, नेट नहीं आ रहा। और क्या है बाकी तो और कोई वर्ड बचे नहीं, अच्छे वर्ड्स तो ही हैं। एक और वर्ड आप चाहो तो यूज कर सकते हो, S P E C K L E, speckle. S P E C K L E, speckle का यूज भी आप इसी रेफरेंस में कर सकते हो बच्चों, समझना। पहली बात तो बच्चों अगर मैं कहता हूं S T R E W, strew, strew word के अगर मैं बच्चों पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करूं तो इसकी पार्ट्स ऑफ स्पीच है वर्ब, वर्ब। ठीक है, पॉइंट क्लियर हुआ बच्चों, इसकी पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या हुई, वर्ब। अब इस पॉइंट को समझेंगे बच्चों। स्ट्रू का मतलब मैंने क्या बताया, किसी चीज को फैला देना या किसी चीज का फैल जाना। ठीक है बच्चों, फैल जाना या उसको फैला देना। ठीक है, तो इसको हम क्या बोल सकते हैं, स्प्रेड। स्प्रेड का मतलब आप समझ ही गए होंगे बच्चों, किसी चीज का क्या हो जाना, स्प्रेड हो जाना, फैल जाना। स्कैटरिंग, स्कैटरिंग आप समझते हो, स्कैटर बिखर जाना, बिखर जाना मतलब उसने एक एरिया कवर कर लिया जिसको हमने क्या बोल दिया, फैल जाना। देन डिस्पर्स, डिस्पर्जन क्या होता है बच्चों, वितरित कर देना, व्यय कर देना, फैला देना, डिस्पर्स होता है, ये आपको समझ आता होगा। डिस्ट्रीब्यूट, डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या होता है, बांट देना, बांट देने का मतलब उसको क्या हो गया, एक से ज्यादा लोगों में दे देना, और दे देना तो मतलब उसको फैला देना होता है। स्प्रिंकल, स्प्रिंकल जो वर्ड होता है बच्चों वो क्या होता है, जैसे हमने क्या करा, मसाला वगैरह हम छिड़क देते हैं ना चीजों पे, तो उसको हम क्या बोलते हैं, स्प्रिंकल बोलते हैं। ब्रॉडकास्ट, ब्रॉडकास्ट बहुत ही प्यारा वर्ड है बच्चों। जैसे हम न्यूज वगैरह ब्रॉडकास्ट करते हैं तो न्यूज को चारों ओर क्या कर दो, फैला दो, हर एक का रेफरेंस अलग अलग है स्पेसिफिकली। ठीक है बच्चे, स्प्रे, स्प्रे वर्ड बहुत अच्छा है, आप नहीं मारते स्प्रे मार देते हो सारे में फैला दिया, कहते नहीं कि बहुत ज्यादा यहाँ पे स्मेल आ रही है, आप डियो मार दो या स्प्रे लगा दो, वही चीज होती है। टॉस, टॉस का भी यही मतलब होता है बच्चों। टॉस आपको पता है, एक तो नाउन होता है, नाउन वाला टॉस होता है, एक वर्ब होता है। जब वो वर्ब होता है तो उसका मतलब क्या होता है, टू स्प्रेड, फैल जाना या फैला देना बच्चों। और अगर वैसे मैं बात करूं इसकी तो वैसे तो मैं आपको बता ही चुका हूं कि टॉस का मीनिंग आप एज अ नाउन जानते हो। नहीं आया भाई, नेट नहीं आ रहा आज बच्चों। डैपल, डैपल का मतलब क्या होता है, किसी चीज का क्या होना, वितरण हो जाना, ठीक है मेरे शेरों। डैपल का मीनिंग क्या होता है, डिस्पर्स हो जाना। स्पैकल, स्पैकल का भी वही मतलब होता है बच्चों, क्या हो जाना, किसी चीज का फैल जाना, स्पैकलिंग होना, ठीक है बच्चों। क्लियर हुआ, उम्मीद है आप सबको समझ आ गया होगा। तो स्ट्रू वर्ड का मतलब होता है फैल जाना किसी चीज का, स्प्रेड है, स्कैटर है, डिस्पर्स है, डिस्ट्रीब्यूट है, स्प्रिंकल है, ब्रॉडकास्ट है, स्प्रे है, टॉस है, डैपल है और स्पैकल है। उम्मीद है ये सारे पॉइंट्स आपको समझ आ गए होंगे। चलिए एक बहुत अच्छे एग्जाम्पल के साथ इसको खत्म करते हैं, इसको समझते हैं इस वाले वर्ड को, और इस एग्जाम्पल के साथ इस वर्ड को हम कंप्लीट करते हैं। तो बच्चों एग्जाम्पल अपना होगा, हमने बोला बच्चों देखो बच्चों समझो, समझना बच्चों क्या है वर्ड, यार दिख रहा है ना, ज्यादा ऊपर तो नहीं हो गया, चलो काम लायक तो काम चली जाएगा ना आपका, ठीक है बच्चों। मैंने कहा पोर का मतलब होता है बच्चों उड़ेल देना या डाल देना, उड़ेलना। पोर का क्या मतलब होता है बच्चों, डाल देना या उड़ेल देना। इस पर क्या डाल दो, हनी डाल दो। एंड स्ट्रू व्हाइट सीसमी, सीसमी होता है बच्चों सफेद तेल जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं, सीसमी। सीसमी होता है जो तिल का तेल होता है ना, तो व्हाइट सीसमी का मतलब हो गया तिल वगैरह का जो तेल होता है उसको डालने की बात हो रही है बच्चों। इसके लिए हम एक वर्ड यूज करते हैं सीसमी, इसकी प्रोनाउंसिएशन है इट्स सीसमी, ठीक है बच्चों। तो क्या कर दो, इस पे शहद डाल दो और स्ट्रू उड़ेल दो, क्या, सफेद व्हाइट सीसमी। व्हाइट सीसमी का मतलब क्या हो गया, तिल का तेल। तो बच्चों कौन सा तेल बोल दिया हमने, तिल, व्हाइट सीसमी, ठीक है। वो तेल बोल सकते हो। वैसे आप एक चीज और भी समझो तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, व्हाइट सीसमी का मतलब एक तरीके से ये समझो बच्चों कि नहीं होते हैं सफेद वाले तिल जो होते हैं तिल, तो वो डाल दो। तो पॉइंट क्लियर हो गया बच्चों। स्ट्रू का मतलब होता है ऐसे करके फैला देना, जिसको हमने स्प्रिंकल बोला था। तो पॉइंट क्लियर हुआ आपको। मैंने कहा इस पर शहद डाल दो और थोड़ा से क्या डाल दो, वाइट सीसमी। सीसमी होता है तिल। तो पॉइंट क्लियर हो गया आपको, उम्मीद है आप सबको बात समझ आ गई होगी। ठीक है बच्चों, तो स्ट्रू का मीनिंग हो गया फैलाना बच्चों, स्प्रेड हुआ, स्कैटर हुआ, डिस्पर्स हुआ, डिस्ट्रीब्यूट हुआ, स्प्रिंकल हुआ, ब्रॉडकास्ट हुआ, स्प्रे हुआ, टॉस हुआ, डेपल हुआ और स्पेकल हुआ। उम्मीद है आप सबको ये बात समझ आ गई होगी। चलिए नेक्स्ट वर्ड की तरफ मूव करते हैं बच्चों, समझिएगा नेक्स्ट बहुत ही प्यारा वर्ड है, इस पे हम काम करेंगे बच्चों। This word is ransack. आपके एग्जाम में इससे बहुत ही प्यारा क्वेश्चन बनता है, that is ransack. This word is ransack, बहुत ही प्यारा वर्ड है, इसको अच्छे से देखेंगे, समझेंगे और इस पे काम करेंगे। रैनसेक, रैनसेक जो वर्ड है इसका मीनिंग होता है बच्चों लूट लेना, लूट लेना इज कॉल्ड रैनसेक। अच्छा बच्चों आपने क्या कर लिया, इसको लूट लिया, लूट लिया मतलब नाउन। ठीक है बच्चों, रैनसेक का मतलब क्या होता है, लूट लेना। लूट लेना क्या कर दिया आपने, वर्ड का रिप्लाई नाउन। इस पे स्टार बना रहा हूं, ये क्वेश्चन, ये वर्ड बहुत ही अच्छा वर्ड है और आपके एग्जाम में रिपीटेडली पूछे जाने वाला वर्ड है। ठीक है बच्चों, चलिए अगर आपको रैनसेक वर्ड समझ आता है तो इसके लिए बहुत ही प्यारा फर्स्ट वर्ड जो हम यूज करने वाले हैं वो है रैवेज। रैवेज का मतलब होता है बच्चों दुष्ट। रैवेज क्या होता है, जैसे सैवेज होता है ना, वो एक अलग वर्ड है, ये एक है रैवेज। रैवेज का मतलब किसी चीज को लूट लेना या दुष्टता दिखाना, कुछ भी कर लेना। ठीक है बच्चों, देन अगर आपने रैवेज यूज कर लिया तो आप एक और वर्ड यूज कर सकते हैं स्पॉइल। स्पॉइल क्या कर देना बच्चों, बर्बाद कर देना, बेकार कर देना, लूट लिया। अगर आपको ये समझ आ गया तो एक बहुत ही प्यारे वर्ड को समझना, दैट इज प्लंडर. ये बहुत ही प्यारा वर्ड है, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बनता है प्लंडर। प्लंडर का मतलब होता है बच्चों लूटपाट करना, लूटना, और प्लंडरर होता है लूटने वाला। प्लंडर होती है लूट और प्लंडरर होता है लूटने वाला। पॉइंट क्लियर हुआ आपको? तो मैंने बोला प्लंडर होता है लूट और लूटना, और बच्चों प्लंडरर होता है लूटने वाला, डूअर हो जाता है बच्चों। अगली वर्ड देखेंगे, अगला वर्ड है बहुत ही प्यारा वर्ड है प्लेज। ये भी एग्जाम में बहुत बनता है प्लेज, बहुत ही प्यारा वर्ड है, इसको ध्यान से देखेंगे। प्लेज का मतलब भी क्या होता है, लूट लेना। बहुत ही प्यारा वर्ड है, इसको आप समझिएगा। प्लेज के बाद एक और वर्ड कॉमन है, हम यूज कर सकते हैं। मान लीजिए हमने कहा कहीं पे हमने क्या डाल दी, रेड डाल दी, तो भले से वो रेड पॉजिटिव सेंस है और ये नेगेटिव सेंस है, लेकिन मैंने क्या बोला, सिमिलर इन मीनिंग। अगर मैं सिमिलर इन मीनिंग का बात करूं तो भाई रेड भी क्या हो गया, रेड भी क्या हो गया बच्चों, रेड भी क्या हो गया हमारा, लूटना हो गया। तो हमने क्या वर्ड यूज कर दिया, दैट इज रेड.
जब हमने कहीं पर रेड मार दी। अगर हमने रेड यूज कर सकते हैं तो बच्चों एक बहुत प्यारा वर्ड हम यूज कर सकते हैं, दैट इज, आपको पता होगा इस वर्ड के बारे में, वो होता है रोब। रोब का मतलब क्या होता है? लूट लेना, रॉबिंग करना। ठीक है बच्चों, रॉब्ड, रॉबिंग, पॉइंट क्लियर हुआ। तो रॉब का मीनिंग भी क्या हो जाता है बच्चों? लूट लेना। अच्छा एक और वर्ड लूटने के लिए एक और वर्ड होता है जो हिंदी जैसा लगता है, that is loot. He has looted my money. तो एल डबल ओ टी लूट का मतलब भी लूटना ही होता है। He has looted my money का मतलब हो गया लूटना, लूटना यही होता है बच्चों। तो ये बात आपको याद रखनी पड़ेगी। इसके बाद बच्चों हमने एक और बड़ा प्यारा वर्ड यूज किया, that is M A R A U D, maraud. ठीक है बच्चों, हमने इसके लिए एक बड़ा ही प्यारा वर्ड यूज किया, M A R A U D, maraud. तो ये जो मुरोड होता है बच्चों, इसका मतलब भी क्या होता है? लूटपाट करना। M A R A U D, maraud. Maraud का मतलब भी क्या हो जाता है बच्चों? लूटपाट करना। अगर आपको मुरोड समझ आता है तो एक और बहुत प्यारे वर्ड की तरफ हम मूव करते हैं, that is despoil. Despoil, D E S P O I L, despoil का मतलब भी क्या होता है बच्चों? लूटपाट करना या बर्बाद कर देना। ठीक है बच्चों, इसके बाद हम एक और बड़ा प्यारा वर्ड यूज करेंगे, स्काउ। ठीक है बच्चों, एक और बहुत ही प्यारा वर्ड हम यूज करेंगे, स्काउ। स्काउ बहुत ही प्यारा वर्ड है, इसको समझना बच्चों। S C O U R, scour. Scour का मतलब अगर मैं वैसे बताऊं आपको तो बच्चों इसका मतलब होता है छानबीन करना। क्या भी होता है? छानबीन करना। ठीक है बच्चों, क्या भी होता है? किसी चीज की छानबीन करना इज कॉल्ड स्काउ। तो स्काउ का मतलब क्या होता है? छानबीन करना। तो भाई रैनसेक का मीनिंग लूट लेना भी होता है और छानबीन भी होता है। तो अगर इसका मीनिंग छानबीन करना होता है बच्चों, तो फिर अपने पास बहुत बहुत प्यारे वर्ड्स बनेंगे, इसको आप समझेंगे। इसके बाद हमने एक बहुत ही प्यारा वर्ड यूज किया बच्चों, इसको आप लोग समझेंगे, devastate. D E V A S T A T E, devastate. ठीक है बच्चों, D E V A S T A T E, devastate, इसको हम बोलते हैं डिवस्टेट। ठीक है बच्चों, इसके बाद अपने पास नेक्स्ट वर्ड आता है बहुत ही प्यारा, rifle. Rifle, R I F L E. एक बार नोट कर लीजिए सारे वर्ड्स, फिर आपको एक एक करके सारे समझाना शुरू करता हूं। नेक्स्ट वर्ड अपने पास आया rifle, R I F L E. ठीक है बच्चों, राइफल के बाद अपने पास एक बहुत ही प्यारा वर्ड आता है सीज। बहुत ही प्यारा वर्ड कौन आता है बच्चों? S E I Z E, seize कर लेना, कब्जे में ले लेना या अधिकार में ले लेना, इज कॉल्ड सीज कर देना। ठीक है बच्चों, अगर सीज समझ आता है तो बच्चों एक और वर्ड अपने पास बनता है पिल्फर। बहुत ही प्यारा वर्ड है pilfer, P I L F E R, लिख लेंगे सब लोग पिल्फर। और बच्चों जैसे मैंने बोला था स्काउ का मतलब छानबीन करना होता है, तो इसके लिए आप एक और बड़ा प्यारा वर्ड यूज कर सकते थे, that is look into.
लुक इनटू, जिसका मतलब क्या होता है बच्चों, छानबीन करना। जैसे मैंने कहा the police is looking into the matter, police क्या कर रही है इस मैटर में, छानबीन कर रही है। और अगर लुक इनटू बोल सकते हो तो बच्चों आप एक और वर्ड यूज कर सकते हो, go through, go through, go through. जैसे मैंने कहा I have gone through this situation, मैं इस सिचुएशन से क्या हो चुका हूं, निकल चुका हूं। इसका मतलब क्या हो गया, पूरा का पूरा उसको क्या कर देना, छानबीन कर देना। अच्छा बच्चों, जब मैंने कहा लूट लेना या छानबीन करना, इसके दोनों ही मीनिंग है। और जब मैंने लुक इनटू यूज कर दिया, गो थ्रू यूज कर दिया, स्काउ यूज कर दिया, तो बच्चों मैं एक वर्ड और भी यूज कर सकता हूं, दैट इज सर्च. सर्च करना। सर्च करना मतलब क्या हो गया बच्चों, सर्च करने का मतलब आप समझ ही गए होंगे, ठीक है बच्चों। सर्च हो गया और बच्चों फिर यही सब आ गए, तो look into, go through, scour आ गया, तो बच्चों स्पाई भी बोल सकता हूँ। स्पाई भी तो वही होते हैं, अरे स्पाई भी तो वही होते हैं, जासूस होते हैं कि नहीं होते हैं। अगर आप स्पाई वर्ड यूज कर सकते हो तो आपके पास एक और बड़ा प्यारा वर्ड आता है बच्चों, that is spoil, S P O I L, spoil, बर्बाद कर देना। तो बर्बाद कर देना का रेफरेंस आप यहां से ले सकते हो कि उसको हमने क्या कर दिया, लूट लिया या बर्बाद कर दिया। पॉइंट क्लियर है। तो बच्चों हम उस जगह सर्च है, स्पाई है, स्पॉइल है, इनमें से कोई भी वर्ड यूज कर सकते हैं। फिर एक बड़ी अच्छी फ्रेज है, एक बड़ी अच्छी फ्रेज है बच्चों जो सेम रेफरेंस देती है, हाँ इसको समझना, leave, leave no stone unturned, leave no stone unturned, ठीक है बच्चों, लीव नो स्टोन अनटर्न्ड, कुछ भी नहीं छोड़ने वाली बात, ठीक है बच्चों। या एक और फ्रेजल वर्ब है, बहुत ज्यादा बनती है इसके लिए बच्चों, वो होती है make off with, make off with. तो मेक ऑफ विद का यूज भी हम किस केस में करते हैं बच्चों, मेक ऑफ विद का यूज भी हम किस केस में करते हैं मेरे शेरों, रेनसेक, ठीक है बच्चों, लूट लेना या क्या कर देना बच्चों, छानबीन करना। उसके बाद बच्चों एक बहुत ही प्यारा वर्ड है, समझना, परलोइन। इसके बाद हमारे पास एक बहुत ही प्यारा वर्ड है बच्चों, purloin, P U R L O I N, purloin. उम्मीद है आपको दिखाई दे रहा होगा अगर मैं सही हूं तो, ठीक है बच्चों। अपने पास जो नेक्स्ट वर्ड है that is P U R L O I N, purloin, ठीक है बच्चों। समझेंगे इनको कि क्या है ये वर्ड्स, एक बार सारे वर्ड्स को मैं अच्छे से आपको समझाना शुरू करता हूं, देखिएगा समझिएगा बच्चों। रेंसेक जो वर्ड है इसका मतलब होता है लूट लेना, क्या कर लिया, लूट लिया, वर्ड का रिप्लाई नाउन है, या फिर लूटने के साथ साथ क्या करना, कहीं पे छानबीन करना, ठीक है बच्चों, दोनों ही वर्ड्स हैं। रैवेज का मतलब बच्चों लूट होती है, स्पॉइल का मीनिंग होता है बर्बाद कर देना, मैं आपको बता ही चुका हूं स्पॉइल का मीनिंग क्या होता है, बर्बाद करना। स्पॉइल का मतलब क्या होता है बच्चों, बर्बाद करना। प्लंडर, प्लंडर होती है बच्चों लूटपाट। प्लंडर जो वर्ड है इसका मतलब क्या होता है बच्चों, लूट पाट इज कॉल्ड प्लंडर। और बच्चों प्लंडर कौन होते हैं? लूटपाट करने वाले। देन बच्चों हमने नेक्स्ट वर्ड यूज किया पिलाज, पिलेज। तो बच्चों नेक्स्ट वर्ड जो हमने यूज किया पिलेज, पिलेज का मतलब मैंने आपको बता ही दिया, पिलेज का सेम मतलब होता है जो ये रहा लूटपाट, ये रहा बच्चों, पिलेज का सेम मीनिंग होता है क्या? लूटपाट। उम्मीद है आपको बात समझ आ गई होगी। अच्छा मैंने बताया रेड मार दी हमने कहीं पे, जब हमने कहीं पे रेड मार, रेड मारी तो बच्चों वहां भी हमने क्या कहा, बस ये पॉजिटिव सेंस वर्ड है, ये नेगेटिव सेंस वर्ड है। Positive sense in the sense की रेड जो मारी जाती है वो कमीशन के द्वारा मानी जाए, मारी जाएगी, उसका इससे कोई लेना देना है कि वहां लूटपाट मचा दी, वो उस रेफरेंस में नहीं है, वो रेफरेंस वो नहीं है। बाकी रेड का रेफरेंस वही है, मतलब बात वही थी, रेफरेंस अलग अलग है, ठीक है बच्चे। यहाँ पे मतलब वो होता है कि जिस पर बहुत ज्यादा धन है, कहीं से पता चला इनकम टैक्स ने क्या कर दी, रेड मार दी, तो वो पॉइंट अलग है। रोब, रोब का मतलब लूटना होता है सीधा सीधा, ठीक है बच्चों, रॉब का मतलब क्या होता है? लूटना होता है। और मॉब जो होती है वो भीड़ होती है। तो अगर आर का हम एम कर दें मॉब, तो मॉब कौन होते हैं? जो गुस्साई भीड़ होती है, उसको हम क्या बोलते हैं बच्चों? मॉब बोलते हैं। देन हमने लूट के लिए हमने आपसे बोला लूटपाट के लिए एक सीधा सीधा वर्ड होता है लूट, लूट के लिए एक और वर्ड होता है लूट, ठीक है बच्चों। देन मैरोड, मैं रोड पर क्या कर रहा हूं, ठीक है बच्चों, मरोड, ठीक है, M A R A U D, मरोड। तो इस वर्ड का मतलब क्या होता है मुरोड का, इसका मतलब भी क्या होता है बच्चों, लूटपाट करना। इसको मैंने ऐसे तैयार करा थोड़ा सा कि मैं रोड पर क्या कर रहा हूं, लूटपाट मचा रहा हूं, मैं सड़क पर खड़े होकर क्या कर रहा हूं, लूटपाट मचा रहा हूं, इसके लिए हमने क्या बोल दिया, मुरोड। देन डिस्पॉइल, डिस्पॉइल, ठीक है बच्चों, देश का जितना भी ऑयल था सारा आपने क्या कर दिया, लूट लिया, डिस्पॉइल, बर्बाद कर देना, ठीक है बच्चों। स्पॉइल है ऐसी डिस्पॉइल है, ठीक है, लूट लेना। देश का जितना भी ऑयल था, देश का जितना भी ऑयल था सारा आपने लूट लिया। इसके बाद बच्चों हमने बोला लुक इनटू, अब आते हैं हम छानबीन वाले रेफरेंस में। रेंसेक का एक मीनिंग छानबीन भी होता है, तो उसमें अगर मैं बात करता हूं तो वहां पर हमने वर्ड यूज किया go through, look into, scour. Scour का मतलब क्या हो गया बच्चों, छानबीन करना। डिवोस्टेशन, ठीक है बच्चों, डिवोस्टेट। राइफल, राइफल का मतलब क्या होता है बच्चों, लूटपाट कहीं पर मचाना। देन पिल्फर, पिल्फर का मतलब होता है, वैसे हम इसको पिफर बोलते हैं, तो हमने इसको पिल्फर ऐसे करके करा, पिल खाते ही फिर से जो उनने क्या कर दिया, गोली खाते ही उसने फिर शुरू क्या कर दी, लूटपाट शुरू कर दी, इस कॉल्ड पिफर, ठीक है बच्चों। देन अपने पास परलॉइन, परलॉइन, परलॉइन जो वर्ड है बच्चों, इसको आप समझना, इसका मतलब होता है किसी चीज से जी चुराना, काम से बचना या लूटपाट मचाना, इस कॉल्ड परलॉइन, ठीक है। देन सीज कर देना बच्चों, सीज कर देना, अधिकार में ले लेना, कब्जे में ले लेना, ठीक है बच्चों। तो ये सिमिलर इन मीनिंग ही बैठता है, ऐसा नहीं है कि एग्जैक्ट मीनिंग है, लेकिन ये कहीं ना कहीं इसका क्या होता है बच्चों, सिमिलर इन मीनिंग होता है। हमने क्या कर दिया, इसको रेंसेक कर दिया। रेंसेक का मतलब क्या होता है बच्चों, लूट लेना या किसी चीज को अधिकार में ले लेना। इतनी बात आपको समझ आई होगी। देन स्पाई का मीनिंग बच्चों आप सबको मैं बता ही चुका हूं। स्पाई का मतलब क्या होता है बच्चों, सूस। स्पाई कौन होता है? जासूस। ठीक है, स्पॉइल मैं बता ही चुका हूं, मैंने दोबारा से लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं है बच्चों। ठीक है, सर्च का मतलब मैं आपको बता ही चुका हूं, छानबीन से रिलेटेड होता है, जिसके लिए आपने वर्ड्स यूज किए हैं गो थ्रू और look into. Then make off with, make off with इसका मतलब भी क्या होता है बच्चों? लूटपाट मचाना या चीजों को हटा देना उस जगह से। Leave no stone unturned, leave no stone unturned मतलब क्या हो गया बच्चों? कुछ भी नहीं होने वाली बात, जिसको हमने बोला लूटपाट करना, या जैसे हम बोल दें कि किसी चीज को हमने क्या कर दी, उसकी छानबीन कर दी। ठीक है बच्चों, उम्मीद है आप सबको कंसेप्ट समझ आया होगा। मैंने आपसे एक एग्जांपल लिखा इसका बच्चों, the house, the house had been ransacked, the house has been, had been ransacked, ठीक है बच्चों, the house had been ransacked by, by the burglars. ठीक है बच्चों, घर को क्या कर लिया गया, देखो पैसिव वॉइस बना had been, had been ransacked. Had been ransacked का मतलब क्या होता है बच्चों? ने नहीं होता, पैसिव वॉइस को होता है। घर को क्या कर लिया गया? रैनसैक्ड। रैनसैक्ड का मतलब क्या हो गया? लूट लिया गया, किसके द्वारा? बर्गलर। बर्गलर्स कौन होते हैं बच्चों? घुसपैठिए। घुसपैठिए जिसको हम क्या भी बोल देते हैं बच्चों, जिनको हम क्या भी बोल देते हैं, चोर भी बोल देते हैं। तो घर को चोरों के द्वारा क्या कर लिया गया बच्चों? रैनसैक्ड कर लिया गया। रैनसैक्ड का मतलब क्या हो गया? लूट हो गया, या आप क्या कह सकते हो, पिलाज हो गया, प्लंडर हो गया, स्पॉइल हो गया, रेवेज हो गया। बाकी मैं आपसे अगर कहूं तो बेहतर रहेगा कि नाउन से ज्यादा अगर आप इसकी पार्ट्स ऑफ स्पीच वर्ब बनाओ, क्योंकि सारे words as a verb use हो जाएंगे, सारे एज अ वर्ब। तो अगर हमने सारे सिनोनिम कैसे लिखे हैं, एज ए वर्ब लिखे हैं, तो इसकी पार्ट्स ऑफ स्पीच को आप क्या बोल दो, वर्ब बोल दो। देखो जैसे the house had been ransacked की जगह आप क्या यूज कर सकते हो, लूटेड। घर को लूट लिया गया किसके द्वारा, घुसपैठियों के द्वारा या चोरों के द्वारा। तो आप रैनसैक्ड बोल सकते हैं, लूटेड बोल सकते हैं। ठीक है बच्चों, हमने क्या बोला, the house had been ransacked, looted. और अगर आपको देखो यहाँ पे क्या क्या वर्ड्स लिखे हैं, पिलाज्ड, स्पॉइल्ड, प्लंडर्ड, ठीक है, रेवेज्ड। ठीक है बच्चों, आप कोई भी लगा सकते हो जो आपका मन करे। तो हमने क्या बोला बच्चों, the house had been, the house had been ransacked by the burglars, यानी कि घर को लूट लिया गया, या the house had been looted, लूट लिया गया किसके द्वारा, बर्गलर्स, घुसपैठियों के द्वारा। अच्छा, यहाँ पे ये जो है ना पैसिव वॉइस बन रहा है, और पैसिव वॉइस का सब्जेक्ट कौन होता है, रिसीवर होता है। कौन होता है, रिसीवर होता है, इसलिए इसको लूटा गया है, इसने नहीं लूटा। उम्मीद है आपको ये तीनों वर्ड समझ आ गए होंगे। ठीक है बच्चों, आपको ये तीनों ही वर्ड समझ आ गए होंगे। First word is cauldron. Cauldron होती है कढ़ाई, can, box, kettle, pot, bucket, pail, P I L pail बाल्टी, पी एल पेल ऐशी या धुंधला पड़ जाना, बेल, इसके बाद जार, जग, होल्डर, वेट और स्टीमर। भाई बेल कढ़ाई भी होती है और बेल जमानत पर छोड़ना भी होता है। अगली बात हमने कहा स्ट्रू फैलाना एक वर्ब है, स्प्रेड, स्कैटर, डिस्पर्स, डिस्ट्रीब्यूट, सबका मतलब वितरित करना। डिस्ट्रीब्यूट का मतलब क्या होता है बच्चों? वितरित करना, वितरित करना, बांटना जिसको बोलते हैं, या फिर हम क्या बोलते हैं, डिस्ट्रीब्यूट का मतलब बांटना। ठीक है बच्चों, डिस्पर्स का मतलब क्या होता है? फैल जाना, डिस्पर्स। स्कैटरिंग का मतलब क्या होता है? बिखर जाना, स्कैटर बिखरना। ठीक है बच्चों, स्प्रेड का मतलब फैलना, स्प्रिंकल होता है छिड़क देना। ब्रॉडकास्ट का मतलब आप समझ ही रहे होंगे, जो ब्रॉडकास्ट न्यूज वगैरह जो ब्रॉडकास्ट होती है उसके लिए हम यूज करते हैं। स्प्रे, स्प्रे का मतलब आप जानते हैं, स्प्रे कर देना, फैला देना। टॉस का मीनिंग पता ही है, डैपल पता ही है, स्पेकल पता है। Then next word, next word ransack. Ransack क्या कर लिया? लूट लिया। वर्ड का रिप्लाई नाउन है, लेकिन रेंसेक्ड चूंकि ईडी लग रहा है, मैंने आपको फर्स्ट क्लास में बताया था नाउन की अगर ईडी लग जाए तो पार्ट्स ऑफ स्पीच उसकी वर्ब हो जाएगी। तो ईडी लग रहा है तो इसकी पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या बन जाएगी? वर्ब बन जाएगी। अगर वर्ब बन जाएगी तो बच्चों ravage, spoil, plunder, pillage, pillage, raid, rob, go through, loot, maraud, maraud. वैसे इसकी प्रोनाउंसिएशन इट्स मुरोड, लेकिन मैं क्या बोलता हूँ, मैंने रोड पर क्या मचा रखी थी? लूटपाट। डिस्पॉइल, इसके बाद scour, devastate, rifle, pilfer, seize, purloin, spy, search, make off with, leave no stone unturned. ठीक है बच्चों, पॉइंट क्लियर है, उम्मीद है आप सभी को समझ आ गया होगा। इसके अलावा बच्चों हमने एक एग्जाम्पल लिया, एग्जाम्पल मैंने आपको बता ही दिया था, the house had been ransacked और लूटेड बाय द बर्गलर्स। चूंकि पैसिव वॉइस है इसलिए यहाँ पे क्या लगाया हमने, बाय प्रेपोजिशन, और ये प्रेपोजिशन का कौन है, द बर्गलर्स, इसका ऑब्जेक्ट है। उम्मीद है आप सबको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा बच्चों। तो ठीक है, क्लास को करते हैं यहीं वाइंड अप। मिलेंगे, क्योंकि नेट वगैरह है नहीं ज़्यादा, इससे करने का कोई फ़ायदा है नहीं। मिलेंगे आप लोगों से कल। उम्मीद है आप लोगों को क्लास अच्छी लगी होगी, जैसी भी लगी हो एक बार कमेंट में बता दीजिएगा, क्योंकि आज कमेंट देखे नहीं जा रहे। तब तक के लिए tata, bye bye, good night, thank you, जय हिंद।